हम में से कई लोगों के लिए अतीत एक बुरे सपने जैसा है। हमारा जीवन कभी भी समान नहीं रहा है, लेकिन हमारे पास ऐसे लोग हैं जो हमें विचलित कर सकते हैं। वास्तव में हमारे पास असुविधाजनक अतीत की अत्यधिक चार्ज की गई भावनात्मक यादें हैं। अपराध, भय और क्रोध जो एक बार हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं तो हमारे नए जीवन को विफल कर सकते हैं, हमारे सारे प्रयासों को बेकार कर सकते हैं। बारह कदम वो सूत्र हैं जो हमें हमारे अतीत को उसके स्थान पर रखने में मदद करते हैं। हम जानते हैं कि हमारा पुराना व्यवहार काम नहीं आया। हम छठे और सातवें कदम में अपनी कमियों से छुटकारा पाने के लिए ईश्वर से मांग करते हैं और हम उस अपराध बोध से मुक्त होने लगते हैं जो हमें इतने सालों तक त्रस्त करता रहा। आठवें और नौवें चरण में हम संशोधन करके दूसरों को समझाते हैं कि अब हमारा जीवन बदल रहा है, अब हम अतीत से नियंत्रित नहीं हैं। और जब एक बार अतीत से नियंत्रण खो जाता है तो हम जीने के नए तरीके खोजने के लिए स्वतंत्र होते हैं, ऐसे तरीके जो वास्तव में हमें दर्शाते हैं कि हम कौन हैं। सिर्फ आज के दिन मुझे अपने अतीत से नियंत्रित नहीं होना है। मैं इस नए दिन को उस नए व्यक्ति के रूप में जीऊंगा जो मैं बन रहा हूँ।